स्वागत आप सभी का यूट्यूब चैनल Sarkari BoL पे। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि उत्तर प्रदेश और बिहार रीजन के कैंडिडेट अपना ssc gd का admit card status किस तरीके से देख सकते हैं, यानी कि ssc gd central region के कैंडिडेट admit card status किस तरीके से देख सकते हैं, किस तरीके से देख सकते हो कि उनका फॉर्म एक्सेप्ट हुआ है और रिजेक्ट हुआ है। अगर एक्सेप्ट हुआ है तो किस डेट में उनका एग्जाम है, किस सिटी में एग्जाम है और admit card वो कब डाउनलोड कर सकते हैं, उसके बारे में पूरी जानकारी आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो चलो दोस्तों वीडियो आज की स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। जुड़ना चाहते हो ऐसी जानकारी पाने के लिए इस चैनल से तो सब्सक्राइब इसको कर दीजिएगा। जैसे ही आप इसको सब्सक्राइब करेंगे राइट साइड में घंटे का निशान आ जाएगा, उसको दबा दीजिएगा और ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा। फायदा इसका ये होगा कि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करेंगे उसकी जानकारी मिलेगी आपको सबसे पहले। तो चलो वीडियो आज की स्टार्ट करते हैं। किसी भी सर्च इंजन में आप सर्च कर दीजिएगा Sarkari BoL डॉट कॉम। उसके बाद जो सबसे ऊपर रिजल्ट आ रहा है इस पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद इस तरीके से ओपन होके आ जाएगा। अब यहाँ पे जो है ssc gd admit card 2023, इस पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आप देखोगे हमने आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा रखी है। अगर आप इसको पढ़ना चाहते हो तो पढ़ सकते हो ssc gd से रिलेटेड। उसके बाद इस पेज पे आप नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो ssc gd admit card check and download. तो यहाँ पे central region admit card status, तो यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो जो ssc central region की ऑफिशियल साइट है वो आपके सामने ओपन होके आ जाएगी। तो इस पे काफी ट्रैफिक है, काफी लोड है साइट पे, इसलिए ओपन नहीं हो रही है। तो हम रिफ्रेश कर लेते हैं। तो इस तरीके से आपके सामने ओपन होके आ जाएगी। उसके बाद यहाँ पे जो आ रहा है ऊपर status slash download admit card for constable GD in central arm police forces C A P F S S F rifleman GD in Assam Rifles and Sepoy in Narcotics Control Bureau examination 2022 paper 1 to be held from 10 जनवरी दो हज़ार तेईस से 13 फरवरी 2023। इस पे क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो ये नेक्स्ट पेज है वो आपके सामने ओपन होके आ जाएगा। दोस्तों काफी लोड है, का, काफी ट्रैफिक है सा-, साइट पे, इस वजह से ओपन होने में थोड़ा टाइम लगा रहा है, क्योंकि ये जो स्टेटस है अभी, अ, अभी अभी ही ये अपडेट हुआ है। तो जैसे ही अपडेट हुआ है तो तुरंत मैं आपके लिए वीडियो, अ, अपलोड कर रहा हूँ। तो यहाँ पे क्लिक here का जो आ रहा है, क्लिक here पे क्लिक कीजिएगा। जैसे ही इस पे क्लिक करोगे इस तरीके से आ जाएगा। उसके बाद प्रोसीड नाउ पे क्लिक कीजिएगा। प्रोसीड नाउ पे, अ, जैसे ही क्लिक करोगे आप तो जो स्टेटस देखने का, अ, पोर्टल वो आपके सामने ओपन होके आ जाएगा। उसका डायरेक्ट लिंक हम नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा देंगे। उस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो सीधा उस पेज पे आ जाओगे। तो ये ओपन हो रहा है अभी।
तो थोड़ा वेट कर लेते हैं, ओपन होने देते हैं इसको, ठीक है। उसके बाद इस तरीके से आ जाता है। तो यहाँ पे तीन तरीके से आप देख सकते हो, रजिस्ट्रेशन नंबर वाइज या रोल नंबर वाइज या नाम वाइज। अगर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर पता है तो वो यहाँ पे डालिए, अगर रजिस्ट्रेशन नंबर आपको नहीं पता ना तो जो आपने ssc gd का फॉर्म भरा था उस टाइम जो ईमेल आईडी आपने डाली थी उस ईमेल को आप लॉगिन कर लीजिएगा। उस ईमेल में आप लॉगिन करके सर्च कीजिएगा एसएससी स्पेस रजिस्ट्रेशन, तो वहां पे आपको रजिस्ट्रेशन आईडी मिल जाएगी। तो रजिस्ट्रेशन आईडी यहाँ पे डालिएगा, डेट ऑफ बर्थ आपने यहाँ पे डालिए, डेट मंथ ईयर। उसके बाद यहाँ पे सिटी सेलेक्ट कर लीजिएगा कि जब आपने ssc gd का फॉर्म भरा था तो एग्जाम देने के लिए फर्स्ट प्रेफरेंस में आपने कौन सी सिटी सेलेक्ट की थी वो यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे ये कैलकुलेट कैप्चा यहाँ पे डाल के कैलकुलेट करके यहाँ पे डाल दीजिएगा और सर्च पे क्लिक करोगे तो आपका दिख जाएगा स्टेटस कि आपका फॉर्म एक्सेप्ट हुआ है या रिजेक्ट हुआ है। एक्सेप्ट हुआ है तो उसमें डेट दिख जाएगी किस डेट में आपका एग्जाम, किस सिटी में एग्जाम है। और admit card की दोस्तों बात करें तो जिस डेट में भी आपका एग्जाम उस डेट से चार दिन पहले या तीन दिन पहले admit card अवेलेबल हो जाएगा, तो डाउनलोड आप कर सकते हो। यहीं से डाउनलोड का आपको दिखा देगा स्टेटस के स्टेटस में नीचे की तरफ आपको दिखा देगा डाउनलोड admit card का, उस पर क्लिक करके आप इजीली डाउनलोड आप कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको रजिस्ट्रेशन आईडी नहीं पता तो यहाँ पे नाम वाइज भी आप निकाल सकते हो। आप अपने नाम की स्टार्टिंग की चार डिजिट भी आप डाल सकते हो, फादर नेम की स्टार्टिंग की चार डिजिट भी डाल सकते हो, या अगर आप फुल नाम डालना चाहते हो तो अपना फुल नाम यहाँ पे डाल दीजिएगा, फुल फादर नेम यहाँ पे डाल दीजिएगा, डेट ऑफ बर्थ अपनी यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिएगा जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है। उसके बाद यहाँ पे आप बर्थ ईयर डाल दीजिएगा, किस ईयर में आपका बर्थ हुआ है, ठीक है। उसके बाद ये डेट ऑफ बर्थ और ये एज पर जो आपने फॉर्म में डिटेल भरी थी ना उसी का अकॉर्डिंग आपको डालनी है। उसके बाद यहाँ पे सिटी सेलेक्ट कर लीजिएगा कि फॉर्म भरते टाइम ssc gd का फॉर्म भरते टाइम आपने कौन सी सिटी ऑप्ट की थी, कौन सी सिटी सेलेक्ट की थी, वो यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे इसको कैलकुलेट करके यहाँ पे डाल दीजिएगा और सर्च पे क्लिक करोगे तो स्टेटस आपका दिख जाएगा फॉर्म का कि एक्सेप्ट हुआ है रिजेक्ट हुआ है। तो एक्सेप्ट हुआ है तो पूरी डिटेल दी जाए किस डेट में एग्जाम, किस सिटी में एग्जाम, किस शिफ्ट में एग्जाम है, किस दिन एग्जाम है। और admit card आपका चार दिन पहले या तीन दिन पहले अवेलेबल हो जाएगा जिस डेट में भी आपका एग्जाम है, ठीक है जी। इसका डायरेक्ट लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा देंगे, उस पर क्लिक करके सीधा आप देख सकते हैं। तो उम्मीद है वीडियो आज के आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर आज के आपको पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जुड़ना चाहते हो ऐसी जानकारी पाने के लिए इस चैनल से तो सब्सक्राइब इसको कर दीजिएगा। जैसे ही इसको आप सब्सक्राइब करोगे राइट साइड में घंटी का निशान आ जाएगा, उसको भी दबा दीजिएगा और ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा। फायदा इसका ये होगा कि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करेंगे उसकी जानकारी मिलेगी आपको सबसे पहले। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।